आज हम जानेंगे cycle के hub के बारे में कितने टाइप के होते हैं, कौन सा बेस्ट रहता है। ये दो तरह के मेरे पास cycle है, इसमें दो डिफरेंट टाइप के hub लगे हुए हैं। तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताने जा रहा हूँ कौन सा बेस्ट रहता है। तो गाइस सबसे पहले हम जान लेते हैं जिसमें नट लगा होता है। एक्सल के ऊपर नट चढ़ा रखा होता है दोनों साइड से और इसको टाइट कर रखा होता है ताकि ये व्हील है बाहर ना निकले। तो इस केस में क्या होता है, इसको लूज करने के लिए आपको ये चाबी की ज़रूरत पड़ती है। इसको लगा के हमें ओपन और टाइट करना पड़ता है, जिससे क्या होता है टाइम काफ़ी कंज्यूम होता है और अलग से चाबी चाहिए होती है इसको टाइट करने के लिए। इन केस रास्ते में cycle खराब हो जाती है तो अगर ये चाबी ना हो तो आप इसको ओपन नहीं कर सकते और इसको ओपन करके ठीक नहीं कर सकते। सेकंड हम जान लेते हैं दूसरे hub के बारे में जिसमें Quick release लगा होता है। दूसरा जो cycle में hub है ये Quick release के साथ है। ये Quick release क्या होता है, इसमें क्या होता है, ये एक्सल जो होता है मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। एक्सल के बीच में ना होल होता है तो उसके बीच में से रोड डाल रखी होती है जिसको हम Quick release कहते हैं। तो इसके लिए आपको कोई टूल की ज़रूरत नहीं पड़ती, इस तरह से होता है। अब जैसे मैं आपके सामने ओपन कर दिया इसको, ये Quick release है कंप्लीटली सेट, और ये आप व्हील इसको ओपन ऐसे आसानी से कर सकते हो। तो इसमें किसी आपको की की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसको मैं असेंबल करके भी दिखा देता हूँ किस तरह से आप असेंबल कर सकते हो। इसमें ये स्प्रिंग भी दे रखा होता है, ये वाला, इसको आपने इस तरह से असेंबल करना है और दूसरे एंड से टाइट कर लेना है। और इसमें कोई भी आपको की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये आप बाय हैंड ही इसको इंस्टॉल कर सकते हो, फिट कर सकते हो व्हील को आसानी से। और जैसे ही आपको लगे भी ये टाइट हो गया है, बस इसको आपने प्रेस कर देना है। इस तरह प्रेस करने से ये व्हील असेंबल हो जाता है। तो Quick release का हमें ये बेनिफिट रहता है, इसके लिए अलग से कोई टूल की जरूरत नहीं पड़ती। इनके रास्ते में cycle खराब होता है तो Quick release आप ओपन करके व्हील को आसानी से आप रिपेयर कर सकते हो।